प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात करेंगे मिस्र की कला, पाश्चात्य चित्रकला में मिस्र की कला। इससे पहले हमने प्रागैतिहासिककालीन यूरोपियन चित्रकला के बारे में पढ़ा था। मिस्र की कला, जहाँ जब भी नाम आता है तो हमें मिस्र के पिरामिड याद आते हैं, तो उसी से संबंधित आज हम बात करेंगे मिस्र की कला। मिस्र की कला के आरंभिक अवशेष पूरा पाषाण काल से नव पाषाण काल के आखिर तक मानव प्रकृति के पद चिन्ह प्राप्त होते हैं। मिस्र का कला वैभव उत्तर धातु युग और प्राक राजवंशीय युग से प्रारंभ होता है, जिस पर मेसोपोटामिया सभ्यता का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। मिस्र की कला का आरंभ 5000 ईस्वी पूर्व से 2850 ईस्वी पूर्व तक प्राचीन युग या प्राक मेमाफाइट मेमफाइट युग या प्राक फ्राउनी युग के नाम से जाना जाता है। यानी वहाँ के राजाओं को फ्राओ कहा जाता है, इसलिए उसको फ्राउनी युग कहा गया। इसके इसके पश्चात कला का व्यवस्थित रूप हमें थीनी युग में जान पड़ता है। यानी इसके बाद में जो आएगा वो थीनी युग आएगा और वो उसका तीन हजार ईस्वी पूर्व से सत्ताईस सौ पचास ईस्वी पूर्व तक वो उसका टाइम पीरियड है। इस समय की कला प्राचीन युग के भवनों या समाधियों में उत्कीर्ण चित्रों एवं मूर्तियों को आधार मानकर सर्जित होने लगी। प्राचीन मिस्र की कला मूलतः अंत्येष्टि कला या फ्यूनरल आर्ट यानी मृतकों की कला, यानी जो अंतिम संस्कार है उससे संबंधित ज़्यादा है। यानी पिरामिडों में काम हुआ और पिरामिडों में ममीज को रखते थे, यानी उनका अंतिम संस्कार होता था, इसलिए इसको फ्यूनरल आर्ट या मृतकों की कला के नाम से भी जाना जाता है। प्राचीन या थीनी युग की कला के आकारों में गति एवं लय का प्रादुर्भाव हुआ, जो समाधियों की भित्तियों यानी दीवारों एवं काष्ठ पट्टिकाओं पर उत्कीर्ण एवं चित्रित है। इनसे यहाँ कुछ लकड़ी की पट्टिकाओं पे भी उत्कीर्ण चित्र उत्कीर्ण किए गए हैं।
प्राचीन मिस्र के इतिहास को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, यानी उसके इतिहास जो भी है उसको दो भागों में विभाजित किया गया है। प्री डायनेस्टिक पीरियड यानी पूर्व राजवंशीय काल पाँच हजार ईस्वी पूर्व से तीन हजार ईस्वी पूर्व। नंबर दो पे डायनेस्टिक पीरियड यानी राजवंशीय परंपरा काल, ये तीन हजार ईस्वी पूर्व से तीस ईस्वी तक इसका टाइम पीरियड माना जाता है। राजवंशीय परंपरा की जब बात आएगी, यहाँ बहुत सारे राजवंशों ने, अलग-अलग राजवंशों ने काम, राज्य किया, तो उनमें जो आर्ट बनी वो राजवंशीय परंपरा या वंशीय परंपरा उसको गिना गया। आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं कि वंशीय परंपरा और उससे कैसे इसको विभाजित किया गया, काल विभाजन कैसे है। थीनी युग, थीनी युग में जो वहाँ के राजवंश है उसका पहला और दूसरा राजवंश के बारे में हम बात करेंगे। इसका टाइम पीरियड तीन हजार ईस्वी पूर्व से सत्ताईस सौ अस्सी पूर्व तक माना गया है। थीनी युगीन राजवंशीय सम्राटों ने एक नवीन आधार प्रदान किया। सम्राट ने राजवंशीय परंपरा को सुदृढ़ता प्रदान करते हुए सम्राट को ईश्वर के समकक्ष माना और उनको फ्राउन कहा गया के रूप में स्थापित किया। यहीं से मिस्र की कला एवं सामाजिक अवधारणा में राजा को ईश्वर या देव तुल्य या अवतार माना जाने लगा एवं एक नए भौतिक संसार से परे यह लौकिक कल्पना को जन्म दिया, जिसके कारण मृत्यु संबंधित अवधारणाओं या एक नवीन संसार की धारणा स्थापित हुई। पिरामिडों के अंतर्भाग को चित्रों से सजाया जाने लगा, साथ ही लकड़ी या मिट्टी की पट्टिकाओं पर भी आकृतियाँ उत्कीर्ण होने लगी। आज इतना ही। इसके बाद में हम प्राचीन राजवंशीय परंपरा के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।